सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, पूर्वे पूर्वे प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी शेंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता फळाची।
जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ मीन राशि का कैसा रहेगा जून के महीने में सरकारी नौकरी योग। बहुत सारे समय से आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं पर आपको सरकारी नौकरी नहीं मिल पा रही है। क्या जन्मपत्री में योग नहीं है या मेहनत में कोई कमी है या कोई उपाय करने की आवश्यकता है? मुझे तो करनी ही सिर्फ सरकारी नौकरी है, गवर्नमेंट जॉब ही करनी है, प्राइवेट जॉब नहीं करनी है, ना ही कोई बिजनेस करना है। तो यदि आपके भी ऐसे ही विचार हैं और आप मीन राशि के हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे मेरे द्वारा दी गई सारी महत्वपूर्ण जानकारियों के नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुँचे। मीन राशि के लिए क्या जून के महीने में सरकारी नौकरी योग बन रहा है? बहुत समय से नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं, बहुत समय से एग्ज़ाम भी दे रहे हैं, पर ना तो एग्ज़ाम क्लियर हो रहा है ना ही जॉब मिल पा रही है। तो ऐसे में सबसे पहले हम देखेंगे कि आपकी गोचर स्थिति किस प्रकार से है, क्या गोचर के अनुसार आपकी सरकारी नौकरी के योग बन रहे हैं। उसके बाद हम देखेंगे क्या आपकी जन्मपत्री में सरकारी नौकरी के योग हैं। तो आइए जानते हैं गोचर किस प्रकार से आपका इस समय पर चल रहा है। सरकारी नौकरी के लिए लग्नेश, टेंथ हाउस, नाइन्थ हाउस और इलेवेंथ हाउस के साथ सूर्य का स्ट्रांग होना बहुत ज़रूरी है। ये स्थिति अगर आपके गोचर में अच्छी बन रही है तो गोचर के अनुसार आपके सरकारी नौकरी का योग बन रहा है। यहाँ आपके लग्नेश और आपके कैरियर हाउस के स्वामी गुरु बृहस्पति हैं, जो सेकंड हाउस में धन भाव में गोचर कर रहे हैं। तो गोचर के अनुसार तो आपका सरकारी नौकरी का योग बन रहा है, परंतु गुरु राहु के साथ गुरु चांडाल योग बनाते हुए गोचर कर रहे हैं। ऐसे में मेहनत बहुत होगी पर उसका रिजल्ट आपको कम मिलेगा या हो सकता है आपको रिजल्ट मिलने में समस्याएं उत्पन्न हो। ऐसे में आपको उपाय करने होंगे। क्या उपाय करेंगे वीडियो के अंत में बताऊंगी, उपाय ज़रूर करिएगा। सरकारी नौकरी के लिए सूर्य का स्ट्रांग होना भी बहुत ज़रूरी है। तो यह सूर्य आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे हैं। आपके भाग्य के स्वामी मंगल हैं जो पंचम भाव में गोचर कर रहे हैं। तो गोचरी स्थिति के अनुसार सरकारी नौकरी के योग है, पर बहुत स्ट्रगल बन रहा है। अगर आपका कोई एग्ज़ाम है तो गोचर के अनुसार बहुत परेशानी आती दिखाई दे रही है जून के महीने में। अब आप अपने जन्म पत्रिका में जहाँ पर लग्न चार्ट होता है वो खोलिए और देखिए आपके लग्नेश की, आपके नाइन्थ हाउस की यानी कि भाग्य स्थान की, टेंथ हाउस की यानी कि कैरियर हाउस की, इलेवेंथ हाउस की स्थिति किस प्रकार से है और इसके साथ आप सूर्य की प्लेसमेंट भी देखेंगे कि आपकी जन्मपत्री में सूर्य की क्या स्थिति है। यदि ये ग्रह आपके लग्न में बैठे हैं, पंचम भाव में बैठे हैं, नाइन्थ हाउस में बैठे हैं, टेंथ हाउस में बैठे हैं या इलेवेंथ हाउस में बैठे हैं या आपस में एक दूसरे से दृष्टि संबंध बना रहे हैं या युति करके बैठे हैं। युति करना यानी कि दो ग्रहों का एक घर में एक साथ बैठना। अगर ऐसा योग बन रहा है तो सरकारी नौकरी आपको ज़रूर मिलेगी, आप सरकारी नौकरी ज़रूर करेंगे। यदि आपका कोई एग्ज़ाम है तो आपका एग्ज़ाम भी क्लियर होगा। अब हमें ये तो पता चला कि गोचर के अनुसार योग बन रहा है जून के महीने में, जन्मपत्री में भी योग बन रहा है, क्या जून के महीने में मिलेगी? तो अब आइए आप अपनी महादशा वाले पेज पर, वहाँ पर देखिए आप जून के महीने में आपके टेंथ हाउस, आपके नाइन्थ हाउस के साथ सूर्य की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा कब आ रही है। वो समय है आपकी सरकारी नौकरी योग का, वो समय है आपके एग्ज़ाम का। अगर आप यूपीएससी, आईएएस, आईपीएस के एग्ज़ाम दे रहे हैं या आप बैंकिंग क्षेत्र में एग्ज़ाम दे रहे हैं, सरकार से संबंधित कोई भी जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं, तो वो समय है आपका सरकारी नौकरी का। तो ये आप जान सकते हैं अपनी जन्मपत्री से क्या जून के महीने में सरकारी नौकरी के योग बन रहे हैं। अब बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनकी जन्मपत्री में योग तो बन रहे हैं पर वो योग वीक बन रहे हैं। ऐसी स्थिति में आप क्या उपाय करेंगे? तो आपने सबसे पहले रोज़ सुबह सात बजे से पहले सूर्य को जल देना है। रोली, चावल, चीनी और लाल रंग का पुष्प डालकर ओम घृणी सूर्याय नमः बोलते हुए सूर्य को जल देंगे, क्योंकि सूर्य पूजा आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अपने घर के ईस्ट में एक उगते सूरज की फ़ोटो, पोस्टर कुछ भी लाके आप लगा सकते हैं और अपने घर के ही नॉर्थ ईस्ट में बैठकर आपने पढ़ाई करनी है या कोई भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो नॉर्थ ईस्ट में बैठकर आपने पढ़ाई करनी है। इसके साथ ही पीले रंग का धागा लेंगे। इस धागे को बृहस्पतिवार के दिन अपनी मदर के हाथ से या पंडित जी के हाथ से अपने हाथ में सात बार बंधवाएंगे और विष्णुदेव से प्रार्थना करेंगे कि जो आप सरकारी नौकरी चाह रहे हैं या आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं उसमें आपको सफलता ज़रूर प्राप्त हो। उसके साथ ही आपके हाथ में ये बृहस्पति पर्वत है। इस बृहस्पति पर्वत पर केसर से या पीले रंग के चंदन से आपने पूजा करने के बाद यहाँ पर सर्कुलर मूवमेंट में ग्यारह बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ऐसे आपने ग्यारह बार सर्कुलर मूवमेंट में केसर या पीले रंग का चंदन लगाना है और इसे लगा कर रखिए।
देखिए चमत्कार, जो नौकरी आपको नहीं मिल पा रही थी बहुत शीघ्र आपकी सरकारी नौकरी के योग बनेंगे। और यदि आपको एग्ज़ाम दे रहे हैं जो अब तक क्लियर नहीं हो रहा था वो ज़रूर क्लियर होगा। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपके लिए लाभकारी साबित होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि आपके शेयर करने से किसी और की भी हेल्प हो सकती है। यदि आपका कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।